हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पर्यावरण के महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि अधोलिखित में से भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए भूमि के रूप, बी मृदा, सी खनिज या डी बस्तियाँ। तो इसका सही आंसर होगा बस्तियाँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत व स्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है? तो इसका ऑप्शंस हैं ए नियतिवादी अवधारणा, बी संभववादी अवधारणा, सी नवनियतिवादी अवधारणा या डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा नवनियतिवादी अवधारणा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरणीय निश्चयवाद के प्रतिपादक कौन थे? तो इसके ऑप्शंस हैं A Carl Ritter, B Griffith Taylor, C Davis या डी डार्विन। तो इसका सही आंसर होगा कार्ल रिटर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2002 को किसका अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए सतत विकास का, बी स्वच्छता वर्ष, सी संरक्षण वर्ष या डी मृदा संरक्षण वर्ष। तो इसका सही आंसर होगा सतत विकास का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कौन सी तारीख को मनाया जाता है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए 21 जून, बी 23 दिसंबर, सी 5 जून या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा 5 जून। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा नहीं है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए धारणीय विकास, बी गरीबी कम करना, सी वातानुकूलन का वातानु वातानुकूलन या डी कागज़ के थैलों का प्रयोग। तो इसका सही आंसर होगा गरीबी कम करना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए वनांतर वनांतर्गत क्षेत्रफल होना चाहिए।
तो इसके ऑप्शंस हैं ए बीस प्रतिशत, बी तेईस प्रतिशत, सी तैंतीस प्रतिशत या डी तिरपन प्रतिशत। तो इसका सही आंसर होगा तैंतीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए लकड़ी काटना, बी सामाजिक वानिकी, सी वन महोत्सव या डी वनरोपण। तो इसका सही आंसर होगा लकड़ी काटना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषित करते हैं। तो इसका ऑप्शंस हैं A sulphur dioxide, B carbon dioxide, C carbon monoxide या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसके ऑप्शंस हैं A Kolkata, B Bhopal, C Dehradun, D Lucknow. तो इसका सही आंसर होगा सी देहरादून। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनरोपण प्रक्रिया है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए वन साफ करने की, बी ज़्यादा पेड़ लगाने की, सी पेड़ काटने की या डी वन संसाधनों को एकत्र करने की। तो इसका सही आंसर होगा ज़्यादा पेड़ लगाने की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अधिकतम वनाच्छादन क्षेत्र कौन सा है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए आरक्षित वन, बी संरक्षित वन, सी परिबद्ध वन या डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा आरक्षित वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसको हरा सोना कहते हैं? तो इसके ऑप्शंस हैं ए कृषि, बी वन, सी कॉफ़ी या डी उपरोक्त सभी। इसका सही आंसर होगा बी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन महोत्सव किससे संबंधित है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए पेड़ काटना, बी पेड़ लगाना, सी फसलों की वृद्धि या डी पौधों का संरक्षण एवं संवर्धन। तो इसका सही आंसर होगा बी पेड़ लगाना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलीजुली खेती से क्या तात्पर्य है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए नकदी और खाद्य दोनों फसलों का बोना, बी एक ही खेत में दो अथवा अधिक पौधों का बोना, सी एक वर्ष छोड़कर दो अथवा अधिक पौधों का बोना और डी पशुपालन और कृषि करना। तो इसका सही आंसर होगा पशुपालन और कृषि करना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? तो इसके ऑप्शंस हैं ए पहाड़ों के ढलान पर, बी शुष्क क्षेत्रों में, सी ए और बी दोनों या डी पहाड़ों की चोटी पर। तो इसका सही आंसर होगा ए पहाड़ों के ढलान पर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए जल, बी ऊर्जा, सी भूमि, डी इमारतें। तो इसका सही आंसर होगा डी इमारतें। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण से आशय है। इसके ऑप्शंस हैं ए संसाधनों का उपयोग कंजूसी से किया जाना, बी संसाधनों का आवश्यकता अनुसार दोहन करना, सी संसाधनों का उपयोग ही ना किया जाए या डी संसाधनों का सार्थक एवं नियोजित ढंग से उपयोग करना। तो इसका सही आंसर होगा संसाधनों का सार्थक एवं नियोजित ढंग से उपयोग करना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों के नष्ट होने का सुमेल कारण नहीं है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए जनसंख्या वृद्धि, बी भूकंप, सी पर्यावरण प्रदूषण, डी वन्य जीवों का शिकार। तो इसका सही आंसर होगा भूकंप। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण की मूलभूत संकल्पना नहीं है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए अनुकूलन, बी जनसंख्या वृद्धि, सी परिवर्तनशीलता या डी पार्थिव एकता। तो इसका सही आंसर होगा बी जनसंख्या वृद्धि। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए एकल अनुशासनिक, बी बहु अनुशासनिक, सी संकुचित या डी द्वि अनुशासनिक। तो इसका सही आंसर होगा बहु अनुशासनिक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम चारों ओर जिन दशाओं से घिरे हुए हैं उनका योग कहलाता है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए आकाश, बी पृथ्वी, सी पर्यावरण या डी जलमंडल। तो इसका सही आंसर होगा सी पर्यावरण। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक पर्यावरण के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण वन है। इसके ऑप्शंस हैं ए मानसूनी वन, बी उष्णकटिबंधीय वर्षावन, सी शीतोष्ण कटिबंधीय वर्षावन या डी भूमध्य सागरीय वन। तो इसका सही आंसर होगा बी उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिजों के पर्यावरण पर प्रभाव है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव है, बी धूल से प्रदूषण, सी भूस्खलन में वृद्धि या डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिजों का उपयोग होता है। तो इसके ऑप्शंस हैं ए औषधियों में, बी भोजन में, सी भवन निर्माण में या डी उपयुक्त सभी से। तो इसका सही आंसर होगा डी उपयुक्त सभी से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण उन बाहरी दशाओं और प्रभावों का योग है जो पृथ्वी तल पर जीवों के विकास चक्र को प्रभावित करते हैं, यह कथन है। तो इसके ऑप्शंस हैं A MacIver, B Nicholas, C K R Dikshit या डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा बी निकोलस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण एक बाह्य शक्ति है जो कि हमें प्रभावित करती है, यह कथन है। तो इसके ऑप्शंस हैं A Sambindra Singh, B J S Ross, C C C Park या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा जे एस रास। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं।